नमस्कार दोस्तों, aaosikhen चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं दो रंग का एक बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन लाई हूँ। चाहे इसे बच्चों के sweater में डालिए, ladies sweater में डालिए, gents sweater में भी डालिए, ये सब में बहुत अच्छा लगेगा। दो लाइन का छोटी छोटी बूटी का ये खूबसूरत सा डिज़ाइन बनाने में बहुत आसान और देखने में बहुत ही खूबसूरत। इसे बनाने के लिए तीन के मल्टीपल फंदे चाहिए और दो फंदा एक्स्ट्रा, यानी ऐसे तीन तीन करके हम गिने तो लास्ट में दो फंदा बचना चाहिए। तो मैंने चौदह फंदे डाल रखे हैं और बॉर्डर बनाने के बाद पहली लाइन में हम सभी फंदे सीधे बना लेंगे। तो यदि इस लाइन में हमें फंदे बढ़ाने हो तो हम फंदे बढ़ा सकते हैं। तो पहली लाइन में सभी फंदे सीधे बना लेंगे। और हम राइट साइड, अब हम रॉन्ग साइड में हैं और अब हम अपना सेकंड कलर अटैच करेंगे। तो मैंने सेकंड कलर अपना सेकेंडरी कलर अटैच कर लिया है। अब सेकेंडरी कलर से सभी फंदे उल्टे बना लेंगे। तो रॉन्ग साइड में सेकेंडरी कलर से सभी फंदे उल्टे बुन लिए गए हैं। अब हम राइट साइड में हैं। तो ये डिज़ाइन का दूसरा लाइन है और सामने से। तो पहला फंदा हम स्लिप करेंगे, उनको अपनी ओर करेंगे। नेक्स्ट फंदा भी हम ऐसे पर्ल वाइज स्लिप करेंगे। नेक्स्ट दो फंदे सीधा। अब जो फंदा हमने स्लिप किया है उसे हम ऐसे उठाएंगे और दोनों फंदों को इसके अंदर से ऐसे निकालेंगे। फिर उन हम अपनी ओर करेंगे, उनको अपनी ओर करेंगे। नेक्स्ट फंदा ऐसे पर्ल वाइज स्लिप करेंगे, अगले दो फंदे सीधे। अब जो फंदा हमने स्लिप किया है उसे उठाएंगे और दोनों फंदों को इसके अंदर से ऐसे निकालेंगे। उन अपनी ओर करेंगे। नेक्स्ट फंदा ऐसे पर्ल वाइज स्लिप करेंगे, दो फंदा सीधा, स्लिप किया हुआ फंदा उठाएंगे और दोनों फंदों को इसके अंदर से ऐसे निकाल लेंगे, फंदा छोड़ देंगे। उन अपनी ओर करेंगे, अगला फंदा स्लिप करेंगे, नेक्स्ट दो फंदे सीधे, स्लिप किया हुआ फंदा उठाएंगे और दोनों फंदों को, बुने हुए दोनों फंदों को इसके अंदर से ऐसे निकाल लेंगे। लास्ट फंदा सीधा।
अब रॉन्ग साइड में हम हैं। अब हम अपने प्राइमरी कलर से सभी फंदे उल्टा बना लेंगे। तो हमने प्राइमरी कलर से सभी फंदे उल्टा बना लिए। अब हम राइट साइड में हैं तो हम तीन फंदे सीधे बना लेंगे। पहला फंदा स्लिप किया, नेक्स्ट दो फंदा सीधा बना लेंगे, फिर उन अपनी ओर करेंगे, अगला फंदा स्लिप करेंगे। अब देखिए ये जाली वाला फंदा है तो इसे और इसके नेक्स्ट वाले फंदे को सीधा बुनेंगे और स्लिप किया हुआ फंदा उठाएंगे और दोनों फंदों को इसके अंदर से ऐसे निकालेंगे। अब ऊन को अपनी ओर करेंगे और अगला फंदा को हम ऐसे पर्ल वाइज स्लिप करेंगे। अब जाली वाला फंदा और उसके आगे वाला फंदा, दो फंदा हम सीधा बुनेंगे। स्लिप किया हुआ फंदा उठाएंगे और दोनों फंदों को जो हमने बुना है अभी सीधा, उसे उनको इसके अंदर से ऐसे निकाल लेंगे। फंदा छोड़ देंगे, ऊन अपनी ओर करेंगे, नेक्स्ट फंदा स्लिप करेंगे। देखिए जाली के पहले वाला फंदा हमें स्लिप करना है और वो भी पर्ल वाइज ऐसे स्लिप करना है। जाली वाला फंदा और उसके आगे वाला फंदा, दो फंदा हमको सीधा बुनना है और स्लिप किए हुए फंदे को उठाना है और बुने हुए फंदों को इसके अंदर से ऐसे निकाल लेना है। अब लास्ट में दो फंदा बचे हैं तो उसे हम सीधा बना लेंगे। अब प्राइमरी कलर से दो लाइन बनाने के बाद अब हम फिर सेकेंडरी कलर से सभी फंदे उल्टे बना लेंगे। तो सभी फंदे उल्टे बुने जा चुके हैं। अब हम फिर राइट साइड में हैं तो पहला फंदा स्लिप कर लेंगे, नेक्स्ट फंदा सीधा बुन लेंगे। ये जाली वाला जो फंदा है उसके आगे वाला फंदा हमें स्लिप करना है तो इस फंदे को हम सीधा बुन लेंगे। अब ऊन को अपनी ओर करेंगे, और स्लिप करने से पहले हमेशा हमको अपना ऊन को अपनी तरफ कर लेना है। तो ऊन को अपनी ओर करेंगे, नेक्स्ट फंदा को पर्ल वाइज स्लिप करेंगे। अब ये जाली वाला फंदा, ये दो फंदे हमको सीधा बुनने हैं, तो जाली वाला फंदा हमारा पहला फंदा होगा। तो जाली वाला फंदा और उसके नेक्स्ट फंदा, दो फंदा हम सीधा बुन लेंगे। और जो फंदा हमने स्लिप किया था उसको ऐसे उठाएंगे और दोनों फंदों को इसके अंदर से ऐसे निकाल लेंगे। ऊन को अपनी ओर करेंगे, अगला फंदा पर्ल वाइज ऐसे स्लिप करेंगे। देखिए ये जाली वाला फंदा है तो इसको हम सीधा बुनेंगे और इसके आगे वाले फंदे को सीधा बुन लेंगे। और स्लिप किया हुआ फंदा इसको ऐसे उठाएंगे और दोनों फंदों को इसके अंदर से ऐसे निकाल लेंगे। उनको अपनी ओर करेंगे, अगले फंदे को पर्ल वाइज ऐसे स्लिप करेंगे। जाली वाला फंदा और उसके अगला फंदा, दो फंदों को हमें सीधा बुनना है और फिर स्लिप किए हुए फंदे को उठाना है और दोनों फंदों को इसके अंदर से ऐसे निकाल लेना है। अब ये हमारा डिज़ाइन बन गया। तो फिर वापस उनको अपनी ओर करना है, नेक्स्ट फंदे को स्लिप करना है, अगला दो फंदा सीधा, स्लिप किए हुए फंदे को उठाना है और फिर दोनों फंदों को इसके अंदर से ऐसे निकाल लेना है। तो दो लाइन का हमारा डिज़ाइन है और डिज़ाइन यहाँ पे कंप्लीट होता है। रॉन्ग साइड से फिर हम अपना दूसरा कलर से सभी फंदे उल्टा बना लेंगे। दो ही लाइन का ये डिज़ाइन है। बस हमें ये ध्यान देना है कि जाली के पहले वाला फंदा हमें स्लिप करना है। तो पहले फंदे को स्लिप किया और स्लिप करने से पहले हमेशा उनको अपनी तरफ कर लेना है। अब जाली के पहले वाला फंदा ऐसे पर्ल वाइज स्लिप करेंगे, जाली जो है वो पहला फंदा होगा। दो फंदा हमें सीधा बुनना है, जाली वाला फंदा पहला फंदा होगा और स्लिप किए हुए फंदे को उठा के और बुने हुए दोनों फंदों को इसके अंदर से निकाल लेना है। तीन ही फंदे का डिज़ाइन है, उनको अपनी ओर करना है, पहले फंदे को स्लिप करना है। ये देखिए जाली वाला फंदा और नेक्स्ट फंदा, इन दोनों फंदों को हमें सीधा बुनना है और जो फंदा हमने स्लिप किया इसे उठाना है और दोनों फंदों को इसके अंदर से ऐसे निकाल लेना है।
लास्ट फंदा सीधा। तो देखिए फ्रेंड्स, डिज़ाइन बनके तैयार है। छोटी छोटी बूटी वाला खूबसूरत सा डिज़ाइन। सामने से ये ऐसा दिखाई दे रहा है और पीछे से ऐसा। तो फ्रेंड्स, डिज़ाइन आपके सामने है। आशा है आपको पसंद आया होगा। तो यदि आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, डिज़ाइन को अपने दोस्तों में, अपने रिश्तेदारों में शेयर कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।